नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
हेलो बच्चों, आज हम बात कर रहे हैं प्रश्नोत्तरी सीरीज के ऊपर, यानी कि ऐल्कोहॉल, फिनॉल एवं ईथर को हम खत्म कर चुके हैं। ये वाला चैप्टर खत्म हो चुका है। अब हम इस वीडियो में बात करेंगे उसके समराइजेशन की, यानी कि जो भी हमने पढ़ा उसमें से हमें किस प्रकार से क्वेश्चन किए जा सकते हैं या फिर किस प्रकार से उन क्वेश्चंस के आंसर देंगे, ये हम यहाँ पर सीखने वाले हैं। तो ये इस चैप्टर की क्या होगी, आखिरी वीडियो होगी जिसमें हम देखेंगे प्रश्नों को और किस प्रकार से उनके उत्तर हम लिख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए सीधे बात करते हैं क्वेश्चन के ऊपर। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमारे पास लिख रखा है, निम्नलिखित अभिक्रियाओं में अभिकर्मकों का नाम लिखिए, यानी कि इसमें जो रिएजेंट यूज किया होगा उनके आपने नाम लिखने हैं। ठीक है, या फिर आप क्या करेंगे, रिएजेंट्स के सीधे रासायनिक सूत्र भी लिख सकते हैं। तो प्राथमिक ऐल्कोहॉल के ऑक्सीकरण द्वारा एल्डिहाइड बनाना, ये यहाँ पर पहला पार्ट है इसका। दूसरा क्या है, फिनॉल से बेंजोक्विनोन बनाएंगे, तो ये आप याद रखेंगे इसमें रिएजेंट हमने कौन सा यूज किया था या फिर कैटलिस्ट इसमें कौन सा यूज किया था। बस आपने ये करना है कि केमिकल रिएक्शंस को यहाँ पे पूरा कंप्लीट करना है। ठीक है, एनिसॉल से पैरा ब्रोमो एनिसॉल, ये भी आपको याद होगा। चौथा यहाँ पर है फिनॉल से two four six tribromo phenol, ये भी आपको याद होना चाहिए क्योंकि हम सारी चीजें डिस्कस कर चुके हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं प्राथमिक ऐल्कोहॉल के ऑक्सीकरण द्वारा एल्डिहाइड बनाना। तो ये यहाँ पर हमारे पास पहला क्वेश्चन आकर निकलता है। प्राथमिक ऐल्कोहॉल आप जानते हैं कि हमारे पास OH समूह ऐसे कार्बन से जुड़ा होना चाहिए जो अन्य एक कार्बन से जुड़ा हो। तो यहाँ पर C H three C H two ethanol हमारा बहुत अच्छा उदाहरण है प्राइमरी ऐल्कोहॉल का, और यहाँ पर हो जाएगा OH। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि ऑक्सीकरण द्वारा एल्डिहाइड बनाएंगे, यानी कि एल्डिहाइड क्या होता है ये भी आपको थोड़ा सा याद रखना है। ठीक है, C H three C H O हमारा एल्डिहाइड हो जाता है, यानी कि यहाँ से क्या होगा, दो हाइड्रोजन का रिमूवल होगा। ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एक ये वाला हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा, इस वाले कार्बन से लगा हुआ जो हाइड्रोजन है, और एक ये वाला हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा।
अब याद करिए अभिक्रिया को, ऑक्सीकरण अभिक्रिया अगर आपको याद आ रही होगी, ऐल्कोहॉल को जब हमने ऑक्सीडाइज किया था तो यहाँ पर मैं याद दिला दूं आपको, ऑक्सीकरण करने पर हमारे पास मिला था एल्डिहाइड, मैं सीधा ही लिख दूं C H three C H O. अब आप याद करिए कि जब हमने कमजोर ऑक्सीकृत एजेंट को यहाँ पर यूज किया था तब हमारे पास मिला था यहाँ पर एल्डिहाइड। अगर आपको याद हो तो हमारे पास मिला था एल्डिहाइड। वो कब मिला था? जब हमारे पास कमजोर ऑक्सीकृत एजेंट था। अब हम ये बताते हैं कि हमारे पास जो दुर्बल ऑक्सीकृत एजेंट होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। तो मैंने आपको बताया था, एक तो होता है क्रोमियम ट्राइऑक्साइड, और अगर मैं इसको H प्लस आयन के साथ रिएक्शन कराऊं तब ये हो जाता है हमारा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। लेकिन अगर H प्लस नहीं कराऊं, मैं यहाँ पर सी आर ओ थ्री ले लूं सिर्फ, तब ये हमारे पास होता है वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। यानी कि यहाँ पर अगर मैं सी आर ओ थ्री की रिएक्शन करवाता हूँ तो यहाँ पर एल्डिहाइड का निर्माण होगा। और दूसरा मैंने क्या कहा था, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, इसको कहा था। ये हमारे पास वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट थे। यहाँ पर इनकी अभिक्रिया जब हमने प्राइमरी अल्कोहल के साथ करवाई थी तब हमें मिला था एल्डिहाइड। लेकिन वहीं अगर हम स्ट्रॉन्ग की बात करें, ये हमारे पास हो गए weak oxidising agent, W O A लिख लेता हूं मैं इसको। और वहीं अगर मैं स्ट्रॉन्ग की बात करूं तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को मैं एस ओ ए करके लिख देता हूं। तो स्ट्रॉन्ग में मैंने क्या कहा था, एक तो कहा था K M N O four in the presence of H plus ion, और दूसरा तो यही हो गया यहाँ पर C R O three in the presence of H plus ion. ये सब हमारे पास क्या था, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट थे। अगर मैं यहाँ पर प्राइमरी अल्कोहल की रिएक्शन सीधे किसके साथ करवा दूं, यहाँ पर मैं करवा दूं इसकी रिएक्शन स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ, तो मैं लिख लेता हूं यहाँ पर K M N O four in the presence of H plus ion लिख सकते हैं आप यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर सीधे बन जाएगा हमारे पास carboxylic acid C S three C double O H, ये कार्बोक्सिलिक एसिड होता है। तो आपने देखा प्राइमरी अल्कोहल को जब हमने स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ रिएक्शन कराई तब हमारे पास सीधे क्या मिला, हमारे पास मिला कार्बोक्सिलिक एसिड। लेकिन अगर हम वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ रिएक्शन करवाते हैं तब हमें मिलता है एल्डिहाइड। और वही यहाँ पर लिखा भी है कि प्राथमिक अल्कोहल के ऑक्सीकरण द्वारा एल्डिहाइड प्राप्त करना था। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, कमजोर ऑक्सीकृत एजेंट को लिखेंगे। आप लिख सकते हैं इस अभिक्रिया में यहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग, यानी कि मैंने ओ लिखा हुआ है, आप यहाँ पर सीधे लिख सकते हैं पीसीसी या फिर सी आर ओ थ्री। तो यहाँ पर मैं पीसीसी की प्रेजेंस में यहाँ पर रिएक्शन करा दूं क्योंकि ये वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो यहाँ पर प्राइमरी अल्कोहल से सीधे एल्डिहाइड निर्मित करता है। चलिए बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन के ऊपर। दूसरा क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है फिनॉल से बेंजोक्विनोन। आप याद करिए कि फिनॉल से बेंजोक्विनोन कब बना था, जब हमने फिनॉल की क्या देखी थी, ऑक्सीकरण अभिक्रिया देखी थी। तो यहाँ पहले तो हमने क्या किया था, पहले हमने किया अल्कोहल का ऑक्सीकरण। अब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, फिनॉल का ऑक्सीकरण करने वाले हैं।
और जब हमने फिनॉल का ऑक्सीकरण किया था तब आप याद करिए हमारे पास कौन-कौन से कैटलिस्ट वहां पर यूज कर रहे थे, क्योंकि हमने सेपरेट वीडियो के साथ भी इसको बहुत अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। तो चलिए यहाँ पर हम लेंगे सबसे पहले फिनॉल। ये हमारे पास फिनॉल आई। अब आप याद करिए इसमें हमारे पास कौन-कौन से उत्प्रेरक यूज किए थे। एक तो हमने किया था सोडियम डाइक्रोमेट यानी कि N A two C R two O seven. दूसरा हमने यहाँ पर क्या किया था, सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला होता है एच टू एस ओ फोर, यानी कि यहाँ पर इन उत्प्रेरकों की उपस्थिति में फिनॉल को हमने रिएक्ट करवाया। रिएक्ट कराने के बाद हमें प्राप्त होता है बेंजोक्विनोन, यानी कि यहाँ पर बेंजीन रिंग के ऊपर ये हाइड्रोजन हो जाएगा यहाँ से रिमूव, क्योंकि ऑक्सीकरण हो रहा है। ऑक्सीकरण में हाइड्रोजन का रिमूवल होता है और ऑक्सीजन क्या होती है, ऐड होती है। तो ये तो बना देगा यहाँ पर डबल बॉन्ड और यहाँ पर भी बन जाएगा ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड पैरा पोजीशन पर। तो ये हो जाता हमारा बेंजोक्विनोन। चलिए आगे हम इसी को उत्पाद में लिखते हैं। ये हमारे पास यहाँ पर पैरा पोजीशन पर एक ऑक्सीजन जुड़ जाएगा और इसी को हमने कहा था बेंजोक्विनोन। तो इस यौगिक का नाम यहाँ पर होता है बेंजोक्विनोन। तो चलिए ये तो बात हुई यहाँ पर फिनॉल से बेंजोक्विनोन बनाने से। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है एनिसॉल से पैरा ब्रोमो एनिसॉल। अब आप याद करिए कि एनिसॉल का हमारे पास रासायनिक सूत्र क्या होता है, जब बेंजीन रिंग के साथ डायरेक्ट रूप से क्या जुड़ा हो, ऑक्सीजन जुड़ा हो और ऑक्सीजन के साथ एक हाइड्रोकार्बन जुड़ा होता है, यानी कि एक मिथाइल समूह जुड़ा होगा। ये हमारा यहाँ पर होता है एनिसोल। तो आप लिख सकते हैं एनिसोल। अब यहाँ पर क्या करना है, हमारे पास उसने प्रोडक्ट दे रखा है कि पैरा ब्रोमो एनिसोल बनेगा, यानी कि यहाँ पर ब्रोमिनेशन होगा। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ बी आर टू के साथ रिएक्शन होगी। अब आप याद करिए कि जब हम ईथर की इलेक्ट्रॉन रागी अभिक्रिया देख रहे थे उसमें हमने ब्रोमिनेशन किया था कि नहीं किया था। ये वीडियो आपको सिर्फ रिकॉल करवाने के लिए है कि जो भी तुमने पिछली वीडियोस में पढ़ा होगा, क्या आपको इस वीडियो तक वो सारी चीजें याद है कि नहीं है। ये सिर्फ इस वीडियो बनाने का मकसद होता है, ठीक है, क्योंकि समरी वीडियोस है और बीच-बीच में हम ये भी डिस्कस करते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। तो आपको Chemistry में सिर्फ एक चीज फॉलो करनी होती है कि आप जब भी केमिकल रिएक्शंस आए तो उनको बराबर देखते रहें, ठीक है। जैसे यहाँ पर हम क्या करेंगे, ब्रोमिनेशन करेंगे। अब आप याद करिए जब हमने ब्रोमिनेशन किया था, एक तो किया था हमने जलीय ब्रोमीन के साथ। जब हम जलीय ब्रोमीन में करते हैं रिएक्शन एनिसोल की, तब हमारे पास किसी भी प्रकार के कैटलिस्ट की जरूरत होती नहीं है। लेकिन जब हम सिर्फ ब्रोमीन को रिएक्ट करवाते हैं एनिसोल के साथ, तब हमें एक कैटलिस्ट की आवश्यकता होती है जिसका नाम होता है एथेनोइक एसिड, यानी कि C S three C O O H. ये हमारे पास यहाँ पर कैटलिस्ट का कार्य करेगा। तो जब हमारे पास अगला जो उत्पाद मिलेगा वो मिलता है एक तो ऑर्थोब्रोमो एनिसोल और दूसरा मिलता है पैराब्रोमो एनिसोल। और मैं कह चुका हूं आपको कि पैराब्रोमो एनिसोल अधिक मात्रा में मिलता है, तो यहाँ पर आपको सिर्फ पैराब्रोमो एनिसोल ही बनाना है, क्योंकि यहाँ पर कह भी रहा है वही कि पैराब्रोमो एनिसोल देना है, ऑर्थो को आपको शो ही नहीं करना है, क्योंकि ऑर्थो तो अल्प मात्रा में मिलता है ना, तो उसको बताना ही क्यों है। तो आप यहाँ पर सीधे पैरा पोजिशन पर क्या जोड़ देंगे, ब्रोमीन जोड़ देंगे। तो पैरा पोजिशन कौन सी है, ये हो गई इसकी ऑर्थो पोजिशन, ये हो गई इसकी मेटा पोजिशन और ये हो गई पैरा पोजिशन। तो पैरा पोजिशन पर आप क्या कर देंगे, ब्रोमीन जोड़ देंगे। तो चलिए जो हमारे पास अगला उत्पाद आएगा वो कुछ इस प्रकार से आएगा। ये हमारे पास यहाँ पर उत्पाद निकला, इसी को हम कहते हैं पैराब्रोमो एनिसोल। ये पूरा तो हमारा क्या हो गया था, एनिसोल, और एनिसोल के पैरा पोजिशन पर क्या लगा हुआ है, ब्रोमीन लगा हुआ है, तो ये हो गया पैराब्रोमो एनिसोल। प्लस यहाँ से क्या निकल जाता है, एक एच को यहाँ से रिप्लेस कर रहा है ना ब्रोमीन, तो यहाँ पर हमारे पास एक ब्रोमीन भी बच रहा है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एच बी आर बाहर निकल जाएगा। तो ये रिएक्शन भी कंप्लीट हुई यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यहाँ पर हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है फिनॉल से टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनॉल, यानी कि फिर से यहाँ पर फिनॉल की रिएक्शन आई और किसके साथ करनी है फिनॉल की रिएक्शन, यहाँ पर ब्रोमीन के साथ। तो हम फिर से यहाँ पर क्या लेंगे, फिनॉल। अब आप यहाँ पर याद करिए कि जब हम फिनॉल की स्पेशल रिएक्शन के ऊपर डिस्कस कर रहे थे, यानी कि जिसमें मैंने कहा था कि ये रिएक्शन सिर्फ फिनॉल देता है और कोई यौगिक यहाँ पर इस प्रकार की रिएक्शन शो नहीं करता है, तो उसमें हमने क्या किया था, फिनॉल का ब्रोमिनेशन किया था। तो यहाँ पर सबसे पहले हम करेंगे फिनॉल की ब्रोमीन के साथ अभिक्रिया, यानी कि बी आर टू। और अब थोड़ा सा रिकॉल और करिए, जब हमने फिनॉल को बी आर टू के साथ डिसॉल्व किया था, यानी कि इसकी रिएक्शन इसके साथ करवाई थी, तब हमने एक अन्य कैटलिस्ट के रूप में लिया था जिसका नाम है सी एस टू, ठीक है, ये लिया था और इसको हमने दो सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर गर्म किया था। तब हमारे पास क्या मिलता है, दो प्रकार के उत्पाद मिलते हैं, जिसमें एक तो होता है ऑर्थो डायरेक्टिव, एक होता है पैरा डायरेक्टिव, जो कि पैरा मुख्य होता है। लेकिन यहाँ पर आपके पास स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन ये है कि टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनॉल आपको बनाना है। तो भाई क्या करना है, यहाँ पर ऑर्थो पोजिशन पर भी और पैरा पोजिशन और एक और अन्य हमारे पास जो ऑर्थो पोजिशन आती है, यानी कि इसके जो सब्सिक्वेंट यहाँ पर पोजिशन आती है, ये दोनों ऑर्थो ऑर्थो होती है, इन दोनों पर क्या होगा, ब्रोमीन जुड़ा होगा। और ब्रोमीन कब जुड़ेगा, जब हम यहाँ पर ब्रोमीन की अधिक मात्रा लेंगे। तो ब्रोमीन की अधिक मात्रा हम क्या करेंगे, जल में मिला देंगे। तो यहाँ पर जलीय ब्रोमीन के साथ रिएक्शन करवाएंगे फिनॉल की। अब जब हम जलीय ब्रोमीन के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं तब हमारे पास किसी भी अन्य कैटलिस्ट की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि ब्रोमीन अपने आप में एक बहुत अच्छा रिएक्टेंट है। तो यहाँ पर क्या करेगा, रिएक्शन में हमारे पास आगे जो उत्पाद मिलेगा वो मिलेगा टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनॉल। ये तो हमारे पास यहाँ पर फिनॉल आई, और जैसे मैंने कहा कि दूसरी पोजीशन ये वाली है, और यहाँ पर चौथी पोजीशन ये वाली है और ये हो गई हमारी छठी पोजीशन। अब आप देखिए यहाँ पर हमारे पास सब्सिक्वेंट ग्रुप जुड़ा हुआ है, यानी कि अल्कोहलिक समूह यहाँ पर जुड़ा हुआ है। तो पहला कार्बन तो यही होगा, तो एक कार्बन ये हो गया, दो कार्बन ये हो गया, तीन ये हो गया, चार, ये पांच और ये छह। तो आप देखिए यहाँ पर दूसरा कार्बन तो ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है, पांचवा ये है और छठा ये है। तो अगर इसका आईयूपीएसी नाम आप लिखेंगे तो किस प्रकार से लिखेंगे, टू फोर सिक्स और तीन ब्रोमीन है तो ट्राई ब्रोमो फिनॉल, ये पूरा फिनॉल हो गया। तो देखिए हमारे पास फाइनल उत्पाद मिल गया। अब अगर इसकी बैलेंस करने की बात आए तो यहाँ पर क्या कर देंगे आप, यहाँ पर कितना हो जाएगा, तीन ब्रोमीन है, जबकि यहाँ कितने हैं, यहाँ पर हमारे पास दो ही ब्रोमीन है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर तीन लिख देंगे, तीन दूनी छह, और यहाँ पर क्या कर देंगे, दो कर देंगे, और यहाँ पर भी दो। अब ये अभिक्रिया हमारे पास बैलेंस अभिक्रिया है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन हमारे यहाँ पर सॉल्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, निम्न को परिवर्तित करें, यानी कि फिनॉल से सैलिसिल्डिहाइड बनाना है। आपको याद आया होगा कि सैलिसिल्डिहाइड कब बना था, रीमर टीमन अभिक्रिया को याद करिए, और रीमर टीमन अभिक्रिया में हमारे पास जो फाइनल उत्पाद मिला था वो सैलिसिल्डिहाइड मिला था कि नहीं मिला था। फिनॉल से बेंजीन, फिनॉल से बेंजीन क्या था, जब हम जिंक डस्ट के साथ रिएक्शन करवाते हैं फिनॉल की, तब हमारे पास बेंजीन मिलता है। यहाँ पर मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप जब इस वीडियो को देखो तो पहले इस रिएक्शन को कर दो, यानी कि मेरे से पहले इस रिएक्शन को कर दोगे तो आपको समझ में जल्दी आएगा, ठीक है। फिनॉल से पिक्रिक एसिड, फिनॉल की रिएक्शन हमने जब कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 के साथ करवाई थी, यानी कि फिनॉल का नाइट्रेशन आप याद करिए, नाइट्रोजनीकरण अभिक्रिया, तो उसमें हमारे पास क्या मिला था, टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल, जिसको हम कहते हैं पिक्रिक एसिड। बेंजाइल क्लोराइड से बेंजाइल ऐल्कोहॉल, इसको भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं फिनॉल से सैलिसिल्डिहाइड। फिनॉल की बात तो आ ही रही है यहाँ पे, तो आप रीमर टीमन अभिक्रिया को थोड़ा सा याद करिए और वहां पर याद करिए हमने रिएक्शन करवाई थी सी एच सी एल थ्री के साथ, हमारे पास था एक्वस यानी कि जलीय एन ए ओ एच, इसके साथ भी हमने यहाँ पर रिएक्शन करवाई थी। तब हमारे पास जो उत्पाद मिला था वो क्या मिला था, जो एल्डिहाइडिक ग्रुप होता है वो ऑर्थो पोजिशन पर जुड़ जाता है किसके, सोडियम फिनॉक्साइड के, यानी कि यहाँ से ये H तो निकल जाएगा और यहाँ पर सोडियम जुड़ जाएगा। तो चलिए देखते हैं हमारे पास जो नया यौगिक यहाँ पर बनेगा वो कौन सा होगा। तो इस हाइड्रोजन को यहाँ से रिप्लेस कर देगा कौन, यहाँ पर हमारे पास जो सोडियम है, सोडियम के पास होता है पॉजिटिव, इसके पास होता है नेगेटिव। ये हो गया हमारा सोडियम फिनॉक्साइड आयन। और यहाँ पर हमारे पास क्या जुड़ता है, जैसे कि मैंने कहा यहाँ पर जुड़ जाता है एल्डिहाइडिक समूह यानी कि सी एच ओ, इंटरमीडिएट निकल कर आता है। हालांकि इससे पहले भी एक इंटरमीडिएट मिलता है, लेकिन आपको उसको शो करवाने की जरूरत नहीं है। जैसा कि मैंने रिएक्शन करवाते टाइम भी बोला था कि आप इसको दिखा भी सकते हैं, नहीं भी दिखा सकते हैं। तो अब यहाँ पर इसकी रिएक्शन आगे हम करते हैं, क्योंकि हमें क्या चाहिए, सैलिसिल्डिहाइड चाहिए ना, तो सैलिसिल्डिहाइड तो ये बना नहीं है अभी, तो आगे रिएक्शन करवाएंगे किसके साथ, याद करिए किसके साथ करवानी थी? यहाँ पर हमें चाहिए होता है वीक एसिड, यानी कि H प्लस यहाँ पर वीक एसिड का काम करेगा। वीक एसिड क्यों चाहिए मैं बताता हूँ आपको, क्योंकि ये वाली जो स्पीसीज है ना, ये बहुत ज्यादा रिएक्टिव है। क्यों है? देखिए आयन में टूटी हुई है तो कॉमन सी बात है रिएक्टिव होगी। ये H यहाँ से इस सोडियम को फिर से यहाँ से रिप्लेस कर देगा, खुद यहाँ पर निकल जाएगा, क्योंकि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपस में मिलेंगे तो हमारे पास जो नया उत्पाद मिलेगा इस स्पीसीज में वो क्या मिलेगा, वही हमारा होता है सैलिसिल्डिहाइड, जो कि इस प्रकार से यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ये H यहाँ पर आ चुका है और यहाँ पर हो जाएगा CHO, और यही जो हमारे पास उत्पाद यहाँ पर निकल कर आता है यही हमारा होता है सैलिसिल्डिहाइड। और इसी अभिक्रिया को हम कहते हैं रीमर टीमन अभिक्रिया। और वैसे भी मैं जब पढ़ा रहा था तो मैंने कहा था कि जो हमारे पास रीमर टीमन अभिक्रिया है ये हमारी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है, ये कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती है। रीमर टीमन अभिक्रिया और एक कोल्बे अभिक्रिया को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर देना है। इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करें या फिर आप एकेडमिक एग्जाम की बात करें, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यहाँ पर फिनॉल से बेंजीन बनाना है। तो जैसे कि मैंने बताया था जब मैं शुरू कर रहा था इस क्वेश्चन को, तो मैंने बताया था क्या होता है, फिनॉल की जब जिंक डस्ट के साथ रिएक्शन करते हैं तो हमारे पास फिनॉल मिलता है और जिंक ऑक्साइड निकल जाता है। ये हमारे पास यहाँ पर फिनॉल निकल कर आता है और इसकी रिएक्शन करवाते हैं जिंक के साथ, यानी कि जिंक डस्ट। और यहाँ पर किसी भी प्रकार के कैटलिस्ट की आवश्यकता पड़ती नहीं है। और यहाँ पर सीधे क्या होता है, ये वाला ऑक्सीजन यहाँ पर जिंक के साथ निकलकर बाहर निकल जाता है, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा ZnO। और हमारे पास जो मुख्य उत्पाद मिलता है वो मिलता है बेंजीन। ये हमारे पास यहाँ पर मुख्य उत्पाद के रूप में निकल जाता है। ये भी रिएक्शन हमने कर दी, बहुत इजी रिएक्शन थी। मुझे लगता है कि इस चैप्टर में सबसे ज्यादा इजी रिएक्शन ये वाली है। तो आपको याद रखना है, अगर आपको बेंजीन प्रिपेयर करनी है तो जिंक डस्ट के साथ रिएक्शन कर देंगे तो हमारे पास जो उत्पाद मिलेगा वो बेंजीन मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास फिनॉल से पिक्रिक एसिड, यानी कि नाइट्रेशन करवाना है आपको यहाँ पर किसका, फिनॉल का। तो सबसे पहले आपको फिनॉल चाहिए होगा। तो ये हमारे पास यहाँ पर फिनॉल निकल कर आता है और जैसे कि मैंने कहा कि रिएक्शन हमारी किसके साथ होगी, यहाँ पर होगी कॉन्सेंट्रेटेड HNO3, यानी कि सांद्र HNO3 के साथ रिएक्शन करवाएंगे तभी वो हमारे पास ऑर्थो डायरेक्टिव और पैरा डायरेक्टिव दोनों एक साथ देगा। तो सांद्र HNO3 के साथ यहाँ पर रिएक्शन करवाएंगे, यहाँ पर दूसरी और चौथी और छठी पोजीशन पर जुड़ जाएगा फिनॉल की, और जिसको हम कहते हैं टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल। और इसी का सामान्य नाम या फिर आप कह सकते हैं इसका जो व्यावसायिक नाम है वो होता है पिक्रिक एसिड। यानी कि अगर आप बाजार में जाएं इसको खरीदने तो उस पर ज्यादातर आपको मार्केट में यही सुनने को मिलेगा कि अगर आपको पिक्रिक एसिड चाहिए तो आप पिक्रिक एसिड ही कहेंगे, टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल कहेंगे तो हो सकता है कुछ लोग न जाने उस नाम को। तो हमारे पास जो उत्पाद मिलता है वो कुछ इस प्रकार से मिलता है। यहाँ पर ऑर्थो पोजिशन पर NO2, यहाँ पर पैरा पोजीशन पर NO2 और यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन पर फिर से NO2 जुड़ जाता है।
और इसी उत्पाद को जो यहाँ पर हमें फाइनल उत्पाद मिलता है, इसी को हम कहते हैं टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल। यानी कि हमने ये अभिक्रिया किसमें देखी थी, जब हम फिनॉल का नाइट्रेशन कर रहे थे। अब आप याद करिए, थोड़ा सा मैं एक और चीज यहाँ पर रिकॉल करवा दूं। यहाँ पर जब हम तनु एच एन ओ थ्री लेते हैं तब हमारे पास सिर्फ एक ही कंपाउंड मिलता है। एक कौन सा, या तो वो मिलेगा ऑर्थो डायरेक्टिव या तो मिलेगा पैरा डायरेक्टिव, जिसमें पैरा डायरेक्टिव जो होता है वो हमारा अधिक मात्रा में मिलता है, जबकि ऑर्थो डायरेक्टिव बहुत अल्प मात्रा में मिलता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, एसिड का ही फर्क देख लीजिए कि अगर हम एसिड की पावर बढ़ा लें तो देखिए एसिड क्या काम कर रहा है, बिल्कुल अलग यौगिक दे रहा है पहले से। और वहीं अगर तनु, ये समझ रहे हैं ना तनु और सांद्र में क्या अंतर होता है। जो तनु होता है इसमें वाटर की अधिक मात्रा होती है, जबकि जो सांद्र होता है उसमें पूरा पूरा प्योर एसिड होता है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है बेंजाइल क्लोराइड से बेंजाइल ऐल्कोहॉल। तो ये यहाँ पर हमारे पास हो गया बेंजाइल क्लोराइड। बेंजाइल क्लोराइड को आप जलीय NaOH के साथ क्या करेंगे, रिएक्शन करवाएंगे। तो जलीय NaOH react with benzyl chloride. तो यहाँ पर होगा कुछ यूं, जो ये OH माइनस है ये करेगा यहाँ पर किस चीज का काम, यहाँ पर करेगा न्यूक्लियोफाइल। और न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा, इस कार्बन पे अटैक करेगा। और इस कार्बन पे अटैक करेगा क्योंकि ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो यहाँ पर क्या होगा, क्लोरीन अपने इलेक्ट्रॉन को लेकर निकल जाएगा। तो जब आपके पास इतना मैकेनिज्म समझ में आ गया तो आप ये भी देखिए कि जो नेक्स्ट कंपाउंड हमारे पास मिलेगा वो कैसा मिलेगा। तो चलिए अपनी कॉपी में ड्रॉ कीजिए और मैं भी यहाँ पर आपको बताता हूँ कि हमारे पास नेक्स्ट कंपाउंड क्या होगा। और यहाँ पर जुड़ जाएगा OH। ये हमारा होता है बेंजाइल ऐल्कोहॉल। प्लस यहाँ से निकल रहा है Na और दूसरा क्या निकल रहा है Cl, जो कि लवण के रूप में इस अभिक्रिया से निकल जाएंगे NaCl। तो यहाँ पर हमारे पास क्या निकला फाइनल उत्पाद, ये वाला कंपाउंड जिसको हम कहते हैं बेंजाइल ऐल्कोहॉल। और यही हमें यहाँ पर चाहिए भी था, तो ये भी अभिक्रिया यहाँ पर संपन्न होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, फिनॉल की अम्लीय प्रकृति प्रदर्शित करने वाली दो अभिक्रियाएं दीजिए, यानी कि जिसमें फिनॉल H प्लस आयन दे रहा हो उन अभिक्रियाओं को यहाँ पर आपको दिखाना है, क्योंकि जो H प्लस देते हैं वही तो अम्लीय प्रकृति के होते हैं। याद करिए हमने रिएक्शंस को बहुत अच्छे से डिस्कस किया हुआ है पुरानी वीडियोस में। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले आपको फिनॉल लेना होगा। और अब आप याद करिए कि जब हमने फिनॉल की धातुओं के साथ अभिक्रिया करवाई थी तो वहां पर H प्लस आयन देता है कि नहीं देता है, याद करिए। तो यहाँ पर आगे हम क्या करेंगे, सोडियम मेटल के साथ अभिक्रिया करते हैं तो हमारे पास क्या मिलता है, सोडियम फिनॉक्साइड। और प्लस यहाँ से क्या निकल जाएगा, H प्लस आयन निकलेगा कि नहीं, क्योंकि ये सोडियम यहाँ से हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देगा, जिसमें हमारे पास उत्पाद मिलेगा सोडियम फिनॉक्साइड और यहाँ से ये H प्लस निकल जाएगा। तो H प्लस आ रहा है ना इस अभिक्रिया में भी। और ये क्या दर्शा रहा है, मैंने जो कहा है कि जो H प्लस देते हैं वो अम्लीय प्रकृति के होते हैं। तो चलिए हमारे पास जो इस अभिक्रिया में उत्पाद आएगा वो कुछ इस प्रकार से आएगा। ये हो गया यहाँ पर O और इस ऑक्सीजन के साथ यहाँ पर जुड़ा हुआ है सोडियम।
और इसी को हम कहते हैं सोडियम फिनॉक्साइड, और यहाँ पर H प्लस आयन बाहर निकल जाएगा। तो मैं इसको थोड़ा सा इधर लिख लेता हूँ H प्लस आयन को, और इसी कलर में लिखता हूँ ताकि आपको पता भी चले यहाँ पर ये वाला H बाहर निकल रहा है। तो H प्लस निकल रहा है, H2 लिख लेते हैं। तो इसमें भी क्या निकल रहे हैं, H प्लस आयन निकल रहे हैं, जो क्या दर्शाता है, फिनॉल की एसिडिटी को दर्शाता है। अब यहाँ पर दे रखा है कि आपको दो अभिक्रियाएं देनी है, तो अभी तो हमने एक ही अभिक्रिया को डिस्कस किया है। दूसरी अभिक्रिया भी मैंने बताई थी आपको, जब हम फिनॉल की धातुओं के साथ अभिक्रिया पढ़ रहे थे तो उसमें मैंने क्या बताया था, जब एक्वस सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करता है तो उसमें H2O बाहर निकलता है और सोडियम फिनॉक्साइड का निर्माण होता है। तो उसमें भी H प्लस आयन दे रहा है, फिनॉल की नहीं दे रहा है, दे रहा है। तो वो भी क्या हो गई हमारी अम्लीय प्रकृति को दर्शाती है फिनॉल की। तो चलिए रिएक्शन यहाँ पर देखते हैं। ये हो गया यहाँ पर फिनॉल प्लस मैंने जलीय NaOH के साथ रिएक्शन करवानी है, ठीक है। और जो हमारे पास उत्पाद मिलेगा वो मिलेगा सोडियम फिनॉक्साइड, और प्लस यहाँ से क्या निकल जाएगा, एक तो ये वाला OH निकल रहा है यहाँ से और एक ये वाला H। तो यहाँ पर मैं इसको अलग अलग ही लिख लेता हूँ, इसी को मैं कुछ इस प्रकार से भी लिख सकता हूँ H2O, यही है ना यहाँ पर। तो यहाँ पर भी H निकल रहा है, तो जहाँ पर भी H निकलता है वो क्या होती है, सारी हमारी अम्लीय प्रकृति के होते हैं जो H प्लस आयन देते हैं। ये दे रहा है यहाँ पर H प्लस आयन, तो ये दर्शाता है कि फिनॉल क्या होता है, अम्लीय प्रकृति क्या होता है। ये तो हमने बिल्कुल अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट है हमारे पास निम्नलिखित अभिक्रियाओं के लिए अंतिम उत्पाद दीजिए, यानी कि अभिक्रिया है यहाँ पर और इसमें अंतिम उत्पाद आपको बताना है। अब इस अभिक्रिया में सबसे पहले आप बताइए कि इसमें जो फंक्शनल ग्रुप है वो कौन सा है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, कार्बन और ऑक्सीजन यहाँ पर जुड़े हुए हैं, ये कार्बन ही है ना यहाँ पर, ये आपस में जुड़े हुए हैं। तो ये क्या है यहाँ पर हमारा ईथर है, ये ईथर के डेरिवेटिव है, समझ रहे हैं। अब आप याद करिए जब हमने ईथर की रिएक्शन करवाई थी, यानी कि केमिकल रिएक्शंस ऑफ ईथर हमने देखा था, जिसमें हमने देखा था जो CO आबंध है उसका जब विदलन होता है तब हमारे पास जो उत्पाद मिलता है वो किस प्रकार से मिलता है। और हमने वहां पर यह भी देखा कि हमारे पास जो रिएक्शन होती है वो होती है हाइड्रोजन हैलाइड की उपस्थिति में, और यहाँ पर हमने हाइड्रोजन आयोडाइड ले रखा है क्योंकि आयोडीन क्या होता है, अधिक रिएक्टिव होता है। और ये हम पढ़ चुके हैं हेलो एल्केन एवं हेलो एरीन में कि जैसे जैसे हम आवर्त सारणी में हेलोजन तत्वों के लिए ऊपर से नीचे की तरफ जाते हैं तो रिएक्टिविटी क्या होती है, बढ़ती है, यानी कि क्रियाशीलता आयोडीन की अधिक होती है बल्कि फ्लोरीन की कम होती है। अब देखिए ये आयोडीन होता है यहाँ पर नेगेटिव, ये होता है पॉजिटिव, ये तो आप जानते ही हैं। अब ये देखिए कि यहाँ पर ऑक्सीजन और यहाँ पर जो बेंजीन रिंग है, ये वाला जो कार्बन है यहाँ पर, इनके मध्य होता है रेजोनेंस, यानी कि आपको पता है बेंजीन क्या करती है, अनुनाद प्रभाव दर्शाती है। और अनुनाद प्रभाव में क्या होता है, ये ऑक्सीजन का जो इलेक्ट्रॉन पेयर होता है वो यहाँ पर शिफ्ट होता है और जो यहाँ पर डबल बॉन्ड होता है वो इस कार्बन पर शिफ्ट हो जाता है। इस प्रकार से चलती रहती है प्रोसेस। तो यहाँ पर भी यही होगा। तो आप बताइए, जब कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में यहाँ पर डबल बॉन्ड होगा तो क्या ये आयोडीन इस ऑक्सीजन पर जुड़ पाएगा या फिर इस बेंजीन रिंग को यहाँ से इसके ऊपर जुड़ पाएगा, या ऐसे बन सकता है, आयोडोबेंजीन बन सकता है यहाँ पर? कैसे बनेगा? क्योंकि डबल बॉन्ड क्या होता है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, क्योंकि उसकी बॉन्ड लेंथ छोटी होती है और उसको तोड़ने के लिए आपको अधिक एनर्जी की आवश्यकता होती है, ये तो आप जानते हैं। तो यहाँ पर आयोडीन इतनी मेहनत क्यों करेगा कि इस बॉन्ड को यहाँ से तोड़े, वो क्यों ना यहाँ पर इन दोनों के बीच के बॉन्ड को तोड़े, सी एच टू और यहाँ पर ऑक्सीजन, इन दोनों के बीच में तो कोई रेजोनेंस है नहीं। तो यहाँ पर होता क्या है, यहाँ पर इन दोनों बॉन्ड का विदलन हो जाता है, यानी कि कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड यहाँ पर टूटता है। तो आप बताइए कि जो हमारे पास नेक्स्ट यौगिक आएगा वो कैसा आएगा? ये दोनों यहाँ से सेपरेट हो जाएंगे, ये बॉन्ड टूट जाएगा तो ये भी अलग हो जाएगा, ये भी अलग हो जाएगा। इसके पास यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आएगा, नेगेटिव आएगा, पॉजिटिव आएगा, इसके पास भी यहाँ पर पॉजिटिव आता है और इसके पास भी यहाँ पर पॉजिटिव आ जाता है, क्योंकि ये ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन यहाँ से ले लेता है। क्या इस पे पॉजिटिव आएगा? आएगा। बताइए ऑक्सीजन पे पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा? ऑक्सीजन पे आता है यहाँ पर नेगेटिव चार्ज। क्यों आता है? क्योंकि यहाँ से ये अपने इलेक्ट्रॉन ले लेता है और जो इलेक्ट्रॉन लेता है उस पे नेगेटिव चार्ज आता है, ये तो आप जानते हैं। और इस कार्बन पे यहाँ पर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज। अब भाई यहाँ पर जो आयोडीन है इसको चाहिए होता है प्रोटॉन स्टेब्लिशमेंट के लिए, यानी कि स्टेबल होने के लिए, और इस कार्बन को यहाँ पर चाहिए इलेक्ट्रॉन जो कि आयोडीन के पास है। तो आयोडीन आकर कहाँ पर जुड़ेगा? इस सी एच टू के साथ जुड़ जाएगा ना, तो यहाँ पर आयोडीन आएगा। और यहाँ पर इसको प्रोटॉन की आवश्यकता है और इसको इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है, तो यहाँ पर OH के साथ H जुड़ जाएगा। तो आप बताइए जो हमारे पास अगला यौगिक आएगा वो किस प्रकार से आएगा? तो यहाँ पर देखिए हमारे पास दो प्रकार के कंपाउंड मिलते हैं, एक तो ये वाला कंपाउंड मिलेगा और एक यहाँ पर मिलता है फिनॉल। तो हमने देखा कि रिएक्शन किस प्रकार से हुई, यहाँ पर हमने पूरी तरह से समझा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है कुछ उसी प्रकार का क्वेश्चन जो हमने इससे पहले डिस्कस किया है, लेकिन वहां पर ये था कि ईथर के साथ बेंजीन जुड़ा हुआ था और यहाँ पर आपके पास सिर्फ हाइड्रोकार्बन की श्रृंखला है, यानी कि ओपन चैन स्ट्रक्चर है यहाँ पर। तो यहाँ पर भी वही चीज अप्लाई होगी जो आपने इससे पहले किया था। क्या वही चीज अप्लाई होगा कि नहीं होगा? आपको यहाँ पर करना क्या है कि ये होता है नेगेटिव, ये होता है पॉजिटिव। यहाँ पर जो बॉन्ड टूटेगा वो कौन सा वाला टूटेगा ये आपको सबसे पहले देखना है। तो यहाँ पर जो बॉन्ड टूटता है वो यहाँ पर टूटता है इस कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच में, ना कि यहाँ पर ये वाला बॉन्ड टूटेगा कि आप सोचो कि यहाँ पर ये टूटे और ये यहाँ पर ऐल्कोहॉल का फॉर्मेशन कर दे, ऐसा नहीं होगा।
ऐसा क्यों नहीं होगा? इसके लिए हम थोड़ा सा समझते हैं, जो हमारे पास एल्काइल समूह होते हैं वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग का काम करते हैं कि नहीं करते हैं। अब आप बताइए कि इसके साथ यानी कि इस कार्बन के साथ अधिक कार्बन लगे हुए हैं या फिर इस कार्बन के साथ, बताइए। इसके साथ यहाँ पर एक ही कार्बन है और इस वाले के साथ यहाँ पर कितने हैं? यहाँ पर देखिए एक कार्बन, दो कार्बन, तीन और एक चार। अब ये क्या करेंगे, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा देंगे इस कार्बन के ऊपर। अब ये ऑक्सीजन तो चाह रहा है ना कि मैं यहाँ से निकलूं। अब जैसे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसके ऊपर बढ़ेगी और ऑक्सीजन यहाँ पर पहले से चाह रहा है कि मैं यहाँ से निकलूं, तो यहाँ से ये वाली स्पीसीज सेपरेट हो जाती है और इसके ऊपर आ जाता है यहाँ पर नेगेटिव चार्ज, और नेगेटिव को हमेशा होती है पॉजिटिव की तलाश। तो हमारे पास जो नया यौगिक यहाँ पर निर्मित होगा वो कुछ इस प्रकार से होगा। पहले हम ले लेते हैं इस वाली को C S three, C H two, C H और इसके साथ एक सी एच थ्री स्पीसीज जुड़ी हुई है और इसके साथ सी एच टू। अब ये यहाँ पर पॉजिटिव है तो इसके साथ नेगेटिव आके जुड़ेगा, तो नेगेटिव कौन है यहाँ पर? नेगेटिव है हमारे पास आयोडीन। एक तो हमारे पास ये वाला कंपाउंड निर्मित होता है और दूसरा हमारे पास कौन सा कंपाउंड निर्मित होगा यहाँ पर? दूसरा हमारे पास ये होगा ना कि ये जो H है ये कहाँ पर जुड़ेगा? ऑक्सीजन के ऊपर जुड़ेगा। और ऑक्सीजन हमारे पास कहाँ पर है? यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन हमारे पास है, इस ऑक्सीजन के साथ यहाँ पर हाइड्रोजन जुड़ गया है और ये यहाँ पर हो जाएगा C H two C H three. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको एक तो होती है इथाइल ऐल्कोहॉल की फॉर्मेशन और दूसरी आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका नाम आप लिखो, क्या हो सकता है इसका नाम, इसका नाम क्या होगा देखिए जरा। आईयूपीएसी नाम तो आप सभी जानते ही हैं कि हम काउंटिंग क्या करते हैं स्ट्रेट चेन को, तो वन टू थ्री और ये फोर। तो यहाँ पर क्या होगा, वन आइडो टू मिथाइल और कार्बन कितने हैं? चार, तो क्या हो जाएगा ब्यूटेन। तो one iodo two methyl butane इसका आईयूपीएसी नाम यहाँ पर निकल कर आता है। चलिए दूसरी रिएक्शन यहाँ पर डिस्कस करते हैं। दूसरा भी हमारे पास कुछ उसी टाइप का है, यहाँ पर भी आपको वही करना है जैसे इससे पिछले वाले क्वेश्चन में किया था। इस ऑक्सीजन और इस कार्बन के बीच का यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा और इसके पास आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और ये हमारा हो जाएगा स्टेबल कार्बोकैटायन। और यहाँ पर अटैक कौन करेगा? आयोडीन, क्योंकि आयोडीन क्या है हमारा इलेक्ट्रोफाइल की तरह कार्य कर रहा है जिसके ऊपर होता है नेगेटिव चार्ज। और हाइड्रोजन कहाँ पर जुड़ेगा? इस ऑक्सीजन के ऊपर। तो बताइए जो हमारा नया कंपाउंड बनेगा वो किस प्रकार का होगा? एक तो हमारे पास पहला बनेगा सी एच थ्री, जो यहाँ पर ये वाली स्पीसीज हमको दिखाई पड़ रही है यहाँ से और यहाँ तक की, और दूसरा हमारे पास यहाँ पर ये हो जाएगा, यानी कि इस कार्बन के साथ यहाँ पर जुड़ेगा आयोडीन और इसके साथ यहाँ पर जुड़ेगा हाइड्रोजन। तो चलिए देखते हैं आगे, हमारे पास जो नया कंपाउंड निर्मित हो रहा है वो कुछ इस प्रकार से हो रहा है और यहाँ पर हो जाएगा ऑक्सीजन के साथ H, ये हमारा हो गया प्रोपेनॉल। प्लस हमारे पास नया कंपाउंड क्या है यहाँ पर, इस कार्बन के ऊपर यहाँ पर जुड़ जाएगा आयोडीन, यहाँ से निकला यहाँ जुड़ गया, और इस कार्बन के साथ दो मिथाइल इस प्रकार शाखाएं निकली हुई है, ठीक है। ये हो गया सी एच टू, ये हो गया सी एच थ्री। अब बताइए ये टर्सरी आयोडाइड है कि नहीं है? क्यों है ये टर्सरी आयोडाइड? क्योंकि इस कार्बन के साथ जो तीन अन्य मिथाइल समूह लगे हुए हैं वो क्या दर्शाते हैं? यहाँ पर टर्सरी कार्बन दर्शाते हैं, और टर्सरी कार्बन के साथ यहाँ पर आयोडीन जुड़ा हुआ है। तो बताइए ये क्या हो गया, टर्सरी आयोडाइड हुआ कि नहीं हुआ? अब इसका आईयूपीएसी नाम क्या आएगा ये आप यहाँ पर खुद करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से है, निम्नलिखित यौगिकों को उनके क्वथनांक यानी कि बॉइलिंग पॉइंट के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अब बॉइलिंग पॉइंट को हमने डिस्कस तो किया है जब हम फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ रहे थे। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि हमारे पास सिर्फ OH समूह लगा हुआ है हर जगह पर। आप देख सकते हैं कि इसके पास भी OH यानी कि ऑल आ रहा है, इसके पास भी ऑल आ रहा है, इसके पास भी ऑल, ये भी हमारा एथेनॉल, ये प्रोपेन वन ऑल, ये भी मेथेनॉल, यानी कि इसमें सब में क्या है, OH समूह उपस्थित है। और यहाँ पर एक चीज और है कि हमारे पास कार्बन की खुली श्रृंखला है, तो ये दर्शाता है कि हमारे पास यहाँ पर सारे क्या हैं, ऐल्कोहॉल हैं। अब आपको मैंने एक चीज बताई थी जब हम फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ रहे थे, हमने कहा था या तो सरफेस एरिया डिपेंड करेगा ऐल्कोहॉल के लिए, और या तो फिर क्या करेगा उसका जो हमारा क्या होता है, जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मध्य बॉन्डिंग होती है। तो यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तो है और उनके बीच में बहुत अच्छी बॉन्डिंग भी है क्योंकि ऐल्कोहॉल समूह है। अब आपकी इन सब की संरचना बनाएंगे, ठीक है। तो पेंटेन की कैसे बनेगी, C H three C H two C H two, यहाँ पर सी एच टू, यहाँ पर चार ही कार्बन हुए हैं अभी, तो ये हो गया सी एच टू और इसके साथ जुड़ जाएगा ओ एच। ये हमारा हो गया पेंटेनॉल, यानी कि पहले कार्बन के ऊपर क्या जुड़ा हुआ है, ओ एच समूह जुड़ा हुआ है। तो ये हो गया हमारा पहला ये वाला ब्यूटेन वन ऑल, यानी कि ब्यूटेन बनाना है आपको यहाँ पे, तो ब्यूटेन क्या होगा, C H three C H two C H two C H two और ये क्या हो जाएगा, ओ एच जुड़ा होगा, तो यहाँ पर ओ एच पहले कार्बन के ऊपर जुड़ा हुआ है। ये हमारा यहाँ पर निकल के आता है दूसरा यौगिक। तीसरा हमारे पास यहाँ पर निकल के आ रहा है ब्यूटेन टू ऑल, यानी कि ब्यूटेन होगा और उसके साथ दूसरे कार्बन पर जुड़ा होगा अल्कोहलिक समूह, यानी कि C H three C H two C H और यहाँ पर सी एच थ्री, और दूसरे के साथ यहाँ पर जुड़ा हुआ है अल्कोहलिक समूह जो होता है ओ एच। चौथी स्पीसीज हमारे पास कुछ इस प्रकार से है। एथेनॉल को हम लिखते हैं यहाँ पर C H three C H two और यहाँ पर हो जाएगा ओ एच, यही हमारा एथेनॉल होता है। पांचवा हमारे पास क्या है यहाँ पर यौगिक, पांचवा है प्रोपेन वन ऑल, यानी कि प्रोपेन के पहले वाले कार्बन पर क्या जुड़ा होगा, अल्कोहलिक समूह जुड़ा होगा। तो प्रोपेन हमारे पास तीन कार्बन होते हैं।
और इसके साथ यहाँ पर जुड़ा होगा OH। छठा यौगिक हमारे पास है मेथनॉल, यानी कि CH3 और इसके साथ लगा होगा OH। अब यहाँ पर आपको देखना सिर्फ ये है कि सबसे ज्यादा सरफेस एरिया कौन से यौगिक का है। अब आप देखिए इसका ज्यादा सब सरफेस एरिया है या फिर इसका है। देखिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो सब में है, लेकिन आपको यहाँ पर क्या देखना है, सरफेस एरिया देखना है। किसका है सबसे बड़ा सरफेस एरिया? जिसके पास सबसे ज्यादा कार्बन होंगे, कॉमन सी बात है उसका सरफेस एरिया यहाँ पर सबसे ज्यादा है, क्योंकि सीधी श्रृंखला है। तो यहाँ पर क्रम किस प्रकार से आएगा, पहले तो यहाँ पर सबसे बड़ा होगा ये वाला, यानी कि पहले नंबर पर ये आएगा, और दूसरे पर कौन आएगा, दूसरे पर आप देख सकते हैं जो ये हमारे पास दूसरी स्पीसीज ये वाली दे रखी है। और तीसरा हमारे पास कौन आएगा, देखिए कौन सा आ रहा है, इसके पास चार कार्बन है और एक OH यहाँ पर भी लगा हुआ है, तो तीसरा हमारे पास ये होगा। और चौथा हमारे पास कौन होगा, जिसके पास तीन कार्बन है और चौथे कार्बन पर OH समूह लगा हुआ है। और पांचवा हमारे पास ये वाला आएगा और छठा हमारे पास ये वाला आएगा। तो हमारे पास जो क्रम है वो कुछ इस प्रकार से आएगा। तो इसको लिख रखा है कि बढ़ते क्रम में बताना है, तो आपको बढ़ते क्रम में किस प्रकार से बताएंगे, सबसे बड़ा यहाँ पर कौन होगा, ये वाला, यानी कि सबसे बड़ा मैं इसको मान रहा हूँ और इसको मान रहा हूँ, इसको मान रहा हूँ, और सबसे छोटा हमारे पास ये वाला निकल कर आता है, यानी कि सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट इसका होता है। अब आपको कहा है कि इसको बढ़ते क्रम में लिखना है, तो बढ़ते क्रम में क्या करेंगे, इसका ठीक उल्टा हो जाएगा, यानी कि ये वाला एक यहाँ छह के नंबर पर आ जाएगा और छह यहाँ पर आ जाएगा, दो यहाँ पर चार के स्थान पर आ जाएगा। हालांकि मैंने इसको घटते क्रम में लिखा है, सबसे बड़े को पहले लिखा है और छोटे को सबसे लास्ट में लिखा है, यही किया हुआ है। लेकिन आपको यहाँ पर बढ़ते क्रम में बताना है, तो यहाँ पर आप बढ़ते क्रम में ही लिखेंगे कि किस प्रकार से यहाँ पर इसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है। आपको मैंने बता दिया है कि यहाँ पर मैंने घटते क्रम में लिखा है, जबकि यहाँ पर क्वेश्चन बढ़ते क्रम में है। तो हमने यहाँ पर सारे क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए हैं। ऐल्कोहॉल, फिनॉल एवं ईथर से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं या फिर आप बात कर सकते हैं इनसे संबंधित कोई अन्य परीक्षाओं में पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं, वो हमने सारे यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं। चलिए यहाँ पर ये समरी वीडियो समाप्त होती है। मिलते हैं अगले टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद।